मिस्ट आनियल महुन क्या मैं पूछ सकते हूं ऐसी कौन सी जुरूरी बात कहने के लिए आपनी मेरा गेम डिस्टरब किया अरे जो बात में कहने जा रहा हूं वह इतनी जुरूरी है कि उसके लिए जंदगी और मौक की बादी भी लग सकती है आने वाली कई नसलों का भविश नाम की नगरी में जन्म लेने वाली है फिर फिर वही आत्मा रुमा देवी के मन में खयाल और बद्रीनात के मन में प्यार बनकर उतरी और इसी तरह 1937 की जून की रात को गैरा बच कर गैरा मिनिट गैरा सेकंड पर उस पवित्रा आत्मा ने जनम लिया जिसका नाम अनिल मह मुझी यह सब नॉंसेंस आप मुझी क्यों सुना रहे हैं वह जिसके लिए मैं जन्मा वह 1922 के अक्तोबर में शाम के पांच बच के पांच मिनिट पांच सेकंड पर पैदा हूँ और जिसका नाम आशा चाउद्री यानि कि मैं यही सुरूरी बात के निकली आप तो अब है भागवान कृष्ण ने भागवत गीता में कहा है धरती पर जब जब पाप बढ़ता है तब तब मैं जनम लेता हूँ और आजकल पाप बढ़ गया है और अब वक्त आ गया है कि इन पापों को सर्वनाश करने के लिए कोई महानात्मा आए सारा जमाना छोड़े चले दुनिया की रसमें तोड़े चले सारा जमाना छोड़े चले, दुनिया की रसमें तोड़े चले दिल हो जहाँ, प्यार हो जहाँ, तुसे दुनिया की ओर चले सारा जमाना छोड़े चले, दुनिया की रसमें तोड़े चले कनल twelve के यद Wick कर दो से हम कर दOOD कर पाद हिम्मत भी है रफ़तार भी अधरों से है हमें प्यार भी हुआ हो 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 हुआ हिम्मत भी है अप्तार भी मत रोते हैं हमें प्यार भी आगे हैं हम पीछे जहाँ हर मोड़ पे है नया हिम्तहाँ सारा वाल दुनिया की रसमें उड़े जले दिल हो जहां असे दुनिया की ओड़ चले सारा वाल Jetzt जुनिया की रसमें टोड़े जले कुए कि हुआ हुआ अंगूर से होटो वाली, सिंदूर से कालो वाली अंगूर से होटो वाली जिसमीं कोई वाजाएंगे, दुनिया पे हम उचा जाएंगे सारा जमाना चोड़ चले, दुनिया की रसमें तोड़ चले दिल हो जहाँ, प्यार हो जहाँ, उस दुनिया की ओर चले सारा जमाना चोड़ चले, दुनिया की रसमें तोड़ चले अजमा जया की एचा भाएंगे, जुनिया की आपज तोड़ चले, आपकर जिए्या की जहाँ मों मेर्माना च्टार काड़ चले, बाहाँ चले, वाहाँंगे, बाहाँंगे हाई, हाई राजू, हाई पॉली, हाव हर यू, तुम यहाँ, हाँ, मैं हाँ, 11th फ्लोर पर रहता हूँ, मैं 10th फ्लोर पर अपनी एक सहेली से मिलने आए हूँ, हलो, I'm Polly, ओ, सॉरी, मैं तुम लों को मिल्वाना भूल गया, यह है, मेरा दोस्त, हाउड यह दू, मिस्टर हाई, हाउड यू डू, मिस पॉली, अपना हाथ साथ ले जाओ, 10th फ्लोर आ गया, सॉरी, वेरी सॉरी, यार, मुझे एक बात करनी है, आप यहाँ से फूटने का क्या लेंगे, कहाना एक जरूरी बात डिसकस करनी है, कौन सी बात, अपनी वो मिस्टर पॉली के बारे में, अफ़ा, इस साले मोटे ने जहाँ लड़की देखी नहीं, कि लाइन मारना चालू, साला लाइन मार कहींगा, क्या, फिगर है यार, और अंदास देखिए, वाह, ए, शीज माई न, तेरा तु कुई चकर नहीं है न उसके साथ, I really like her, शीज ब्यूडिफुल, वो हमारी है, हम इतना जानते हैं, बस बस, बहुत हो गया, अब कल बात करेंगे, कहां बात करेंगे, पॉली इदर आएगी क्या कल भी, यह ऐसा करें, हम भी वहीं चलें, लेट सब आराउंड यार, अन दे बाइक, अरे भाई, अब बस भी कर, तू बड़ा गदा आदमी है यार, अपनी जिंदकी की सबसे हसीन लड़की मिली है, और हम साले बात तक निगा सकते, I say she's beautiful, हाँ भाई माना, अजी मानना ही पड़ेगा, मानोगे नहीं तो जाओगे कहाँ, आचा भई, कल कॉलिज में बात करेंगे, खबरदार जो कॉलिज में किसी से पॉली के बारे में बात भी की तो, she's mine, उस पे सिर्फ मैं लाइन मारूँगा, और जो कई साला बीच में आया, उसकी टैंगे तोर दूँगा, she's yours, और कुछ? हाँ, good night. कुछ! कुछ! झाल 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 उच्छी तुल मेरी मचली किस्ता बानी किया मजा है देखा बढ़ गया ना लावल पानी का मेरे कूदने के बाज आजा प्राण अजब और प्राण जो पॉहुई भी जो प्राण उन्य लगल झाल कि धल लगल संह जो हुई कि अज़रा आज़रा दो कि अज़र आज़रा अब ख़ला क्या है अज़र ना राजू, अब राजू, कमोन यार पानी रे पानी, तेरा रंग कैसा अब क्या हुआ, आज आ यू नहीं अब क्या खोगे है तेरा तुम्हारे टैटी की चिठी आई है, अमेरीका से उन्हें पांच लाग डॉलर का ओडर मिला है कुछ दिन उन्हें वहां और रुपना पड़ेगा और वहां उन्हें सेर्टी वी द्याल और उनकी लड़की मिल गए अरे वो ही जो बचपन में तेरे साथ खेलती थी छोटी सी, जारी सी नाम याद है तुझे? नाम तो पूछा ही नहीं किसका नाम नहीं पूछा? आरे मैं रीटा की बात कर रही हूँ दिखा है बहुत खुपसूरत निकली है राजू देखेगा तो हैरान रह जाएगा कुम हो गई है कौन कुम हो गई अरे तेरी तबियत तो ठीक है ना तुने तो कुछ खाया भी नहीं मा वो मुझे भूग नहीं है मा नहीं यार मैं डरता वरता नहीं हूँ पर वो और उसकी चक्कू बाई दोनों बस दादागरी दिखाते रहते हैं तू मरा क्यों जा रहा है संबाल लेंगे वह आ रहा है दूआने दे देख लेंगे देख लेंगे इडियट क्योह बहे उल्लू के पठे क्या कहा था तुने चकू से मैंने मैं मैं क्या कहा था कहता था चक्कू तो किकी के पीछे क्यूं पड़ी है मैंने नया मोटर साइकल खरीदा है आ मेरे साथ सवारी कर हरामजादे फिर चक्कू को चपमा देने का सोचा तो खून पी जाओंगा मैंने हरी से कहा था चक्कू को संदेश देने के लिए मैंने भी तुन नया मोटर साइकल खरीदा है नया मोटर साइकल भूल गए तेरे अंकल की मौत भी मोटर साइकल पर ही हुई थी बच्चे मोटर साइकल खरीदने से कोई ड्राइविंग नहीं सीख लेता अभी तेरे साइकल वाइकल चलाने के दिन है मर मरा गया तो तेरा बाप तुझे भी रोता फिरेगा के बच्चे मोटर साइकल था थी कर दो कर दो चलोके कि साहने हो से कि अख़ा नारी प्राज़ कि अख़ा दो है अगता है हाई राजू हेलो पॉली हाई पॉली हाई हैरी तुम एक दूसे को नहीं जानते राजू, यह है मेरी फ्रेंड अनू हलो हलो ओर अनू, यह है है precursives राजू का जिगरी हलो राजू, तुम की की को जानते हो न तुम्हारा ख्लास फेलो अनुकीकी की बेहन है अरे भाई हर लड़की किसे ना किसी की बेहन होती है इसका मतलब यह तो नहीं कि हम तुम को आरे मर जाए जा अरे जा ना I'm sorry अनु यह रुमाल तुम्हारा है तुम जानते हो मेरा नहीं फिर भी रख लेती हूँ मेरे पास कलकेशो की टिक्टे है प्लो हाट प्लो कोल पर वो तो अडाल्स फिल्म है तो क्या हुआ हम साड़ी पहन के जाएंगे तो ठीक है कल शाम को एरोस पे भोलना मत प्लो हाट ब्लो कोल यार हैरी तुम्हारे पास कुछ पैसे होंगे यह कोई 20 रुपे नहीं यार क्यों कल फिल्म देखनी थी यार अपने पास तक भूटी कॉडी भी नहीं बहुत कटकी चल रही है आजकल तो ठीक है मैं पॉली और अनू को बल देता हूँ पॉली फिर कभी सही पॉली भी यारी फिल्म देखने हाँ तो रही थी लेकिन तु घम न कर यार पैसे पैसों को बंदोबर्थ हो जाएगा और जाने दा यार तुझसे कहा ना यार वीस रुपे क्या चीज है तु जान मांके देख जान टिकेट प्लीज टिकेट टिकेट एज प्लीज उनिस साल वी आप नहीं जा सकते हैं मगर आप देख रहे हैं कि हम सब साथ हैं लेडीज जा सकती हैं तेक यो टिकेट भाई आप नहीं जानते हैं कि हम लग फाइनल यहर में हैं यहर इन बीए साइड प्लीज यह बच्चों की पिक्चर नहीं है हुआ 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 जो ना छोटे है ना बड़े बड़े मुश्कील में वो बड़े उनके लिए वक किसी के बात नहीं उनके लिए वक किसी के बात नहीं वो जो ना चोटे हैं ना बड़े बड़ी मुश्किल हैं वो बड़े थे उनके लिए ना तो बाहर की दुनिया उनके लिए ना तो बाहर की दुनिया ना इस की नारे ना उस की नारे बीच धाये पर हैं वो खड़ी जो ना चोटे हैं ना बड़े बड़ी मुश्किल में वो बड़े उनकी मुश्किलों का एहसास नहीं उनके लिए बड़ किसी के पास नहीं वो जो ना चोटे हैं ना बड़े बड़ी मुश्किल में वो बड़े कि sorry कि बड़े उनके वोगड़सा ना चोटे। कि पढ़े वो कि वो वो छया आ बड़े जो.. हमको सभी हर बाद पेटोते करें हम किसी से प्यार शीना ये भी अधिकार करें हम किसी से प्यार शीना ये भी अधिकार मेले में हम तो अकेले थड़ी जो ना छोटे है ना बड़े बड़ी मुश्किल में वो बड़े उनकी मुश्किलों का एहसास नहीं उनके लिए वाद किसी के बात नहीं वो जो ना छोटे है ना बड़े बड़ी मुश्किल में वो बड़े Hello? अलो, मैं अन्नु से बात कर सकता हूं? हाँ अन्नु, पिक्चर कैसी लगी? अच्छी थी ना? हाँ, अच्छी थी कैसा लग रहा था माँ, पिक्चर में? मेरे मतलब है, साथ में मैं नहीं था, ना? मेरे मतलब है, अच्छा नहीं लग रहा होगा, माँ? मेरे बिना हाँ कुछ नहीं मुझे पता नहीं कौन था राजू राजू सोनी हाँ कौन राजू सोनी सुरेंदर मोहन सोनी का बेटा यह मिस्ट अनिहर महन क्या मैं पूछ सकते हूं ऐसी कौन सी जुरूरी बात कहने के लिए आपनी मेरा गेम डिस्टरब किया अरे जो बात में कहने जा रहा हूं वह इतनी जुरूरी है कि उसके लिए जंदगी और महाँ की बादी भी लग सकती है आने वाली कई नसलों का भविश्य तुम्हारी हाँ और ना पर अठका हुआ है और इसी तरह 1937 के जुन की रात को 11 बच कर 11 मिनिट 11 सेकंड पर उस पवित्रा आत्मा ने जनम लिया जिसका नाम अनिल महुन लख गया अनिल महुन जी यह सब नॉंसंस आप मुझी क्यों सुना रहे हैं वह जिसके लिए मैं जनमा वह 1922 के अक्तोबर में शाम के पांच बच के पांच मिनिट 5 सेकंड पर पैदा हुए और जिसका नाम आशा चाउद्री यानि कि मैं यही सुरूरी बात के निकले असली बात तो अब है भगवान कृष्ण ने भगवत दीता में कहा है धरती पर जब जब पाप बढ़ता है तब तब मैं जनम लेता हूं और आजकल पाप बहुत बढ़ गया और अब वक्त आ गया है कि इन पाप अबी तो तुम हो जो ऐसी बात सोचते हो अरे जब ये बात धर्म और समाज के आगें से की जाए तो पुन्य बन जाती है तुम शादी की बात कर रहे हो ना अरे हां अरे पगली हां तो कब चलेंगे घर तुम्हारा मेरे घर चलना तो उसी दिन तैय हो गया था जब मैं इस दर्ती पर उतरा था यानि कि कल शनिवार शाम को छे बच कर छे मिनुट छे सगन पर हां आओ ना आओ महानात्मा यहां तक आकर कदम क्यों उग गया है वक्त आगया है कि दर्ती की तक्दीर बदल दी जाए बस दो चार कदम और दर्ती की तक्दीर बदलने से पहले जाना चाहूंगे यह तस्वीर किसकी है मेरे भाया सुरेंद्र मोहन शेहर से बाहर गये हुए है यहां कोई नहीं है तो फिर तुम्झे यहां क्यों लाए हो बहुत भोली तुम हमाद बेसबर मुझे इस घर में तुम्हारे भाया की गहरास्ट में नहीं आना चाहिए था देवी जी मेरे भाया की मौजूद्गी में आप इस घर में एक कदम भी नहीं रख सकती है वो मुझे जानते हैं क्या तुम्हारे भाई को जानते हैं उनसे दुश्मनी उनकी तुम्हारे भाई ने एक मुकदमे में उनके खिलाफ छूटी गवाई दी थी इतनी सी बात क्या भूलनी सकते हैं तुम उनके खुसे को नहीं जानते हैं वो मुझे छोड़ देंगे, दुश्मनी नहीं और उनकी खादर, तुम मुझे छोड़ दुगे कभी नहीं, दुश्मनी पर मुहबत का बलिदान नहीं हो सकता हाँ, मुहबत पर दुश्मनी को खुर्बान जरू किया जा सकता लेकिन हमारी शादी है होगी? जुरूर होगी इस नफरत के महाल से अधुर हमारी सपने का जनम होगा जहाना तुमहारा भाई होगा, ना मेरा ना खादनी दुश्मनी बस हम होंगे, हमारा प्यार होगा लेकिन मुह मत रखो, मैं जू हूँ तुम्हारे साथ तुम्हारा चनुम जनुम का साथी कहा जाने की तैयारी हो रही अनियल के साथ भाग जाने का इरादा है क्या तुम क्या समधियो आशा कि तुम हम सब के मुँपे कालक पोत के चल दोगी और हम खामोश बैठ रहेंगे याद रखो आशा अगर तुम अनियल के साथ भागी आज या फिर कभी मैं तुम्हें पाताल में से ढून निकालूगा उसके तर टुक्ले टुक्ले कर ही दूँगा लेकिन तुमको भी जिन्दा नहीं चोड़ूगा समझी जिए हूँ लुट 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 लप लुट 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 कर दो कर दो कन दो कि अठी कि प्राओ дня, कि अपट था प्राओ रेम तो पिरु़ मारे बिदा है. मत रिदे घजा रहले कि अध्यूफ पिरुफ करें खब। कि अः़ी है. कि अः़ी है. कि अः़िती है गौजब ठाइब पिरुफ दो दो जब हो। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल अधाई दॉटका लड़की को फिल्म में दिखाता है उसके होटलों के बिल चुकाता है उसको कीमती तोफेल लेके देता है और फिर लड़की मेरबान होकर उसको एक आथ चुमी देदरती है यह क्या देख यह पता वो आपस में क्या करते है बई मुझे तो तजर्बा है नहीं पॉलेश की किताबों में तो ये बात पढ़ा ही नहीं जाती अब माबाप से पूछें या उनसे जिन्होंने प्यार किया है तुम मार पढ़ने का डर है अब तुम बताओ इसमें हम क्या करें लेकिन कोई बात नहीं दिशी मुनी लोगों ने हर समस्या का हल निकाला हुआ है शास्त्रों से ये बात चीकी जा सकती है मुझे अच्छी तरह से मालूम है क्यों कैसे गई अब तो मानते हो ना गुरू हाई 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 पॉली हाई राजू हाई क्या चल रहा है यूँ ही टाइडल देख रहे थे क्यों कुछ मिला इसके बाद क्या प्रोग्राम है कुछ नहीं कहीं चले है क्यों आनू हाई अच्छा हम लोग बाहर वेट करते हैं हाई हाई चल वे क्या यार इन साली बच्चियों ने सब काम बगाड़ दिया अगर थोड़ी देर से आती ना तो मैं खरीद लेता वो किताब तू नहीं तो मैं खरीद लेता यार अरे चलना तू किसको बेफकू मनाता है यार पॉली मिली गो अच्छी से किताब ने वो हाँ जड़ा देखें हम लोग इस सैटरेड़े को बाहर घुमने जा रहें नहीं यार इस सैटरेड़े तुम्हें ममी के साथ फसी रहूंगी और अनु तुम कि कल मैंने कि हिंदी फिल्म देखी पता है उसमें क्या होता है हीरो और हिरोईन ऐसे ही एक नदी के किनारे बैठें हैं जैसे हम बठे हैं हीरो हिरोईन से पूछता है सुनो तुम किसी से प्रेम तुनहीं करती है फिर हिरोईन कहती है नहीं फिर तब हिरो हिरोईन का हाथ अपने हाथों में ले लेता है ऐसी है फिर कहता है मैं तुमसे प्रेम करता हूं फिर मैं तुमसे प्रेम करता हूं फिर मैं तुमसे प्रेम करता हूँ यह तुम मुझसे क्या रहे हो नहीं नहीं हेरो हेरो इंसे क्या रहा है क्या तुम अपने आपको हेरो समझते हो तो तुम क्या समझते हो में?? मुझे तो तुम जोकर लगते हो मैं जोकर लगता हूं और तुम क्या हों??? लॉम्री एह लॉम्री खा दे हम खा दे हम खा देख म.. खा दे लॉम्री तै लॉम्री कर दो कर दो आप सकता है कितने राजे तुझे देखके दरागी बन गए कितने राजे तुझे देखके दरागी बन गए कितने राजे तुझे देखके दरागी बन गए कितने राजे तुझे दरागी बन गए कितने राजे तुझे दरागी बन गए सासों में राजे लिये खोटों पे आग लिये सासों में राजे लिये किसको टसने तुझे दुझे दरागी बन गए किसको टसने तू चली जुल्फों के नाग लिए कितने राजे तुझे देखे के बैरागी बन गए बैरागी देखे तुझे अनुरागी बन गए रब का नजारा बदन प्यार से ये प्यारा बदन दिल कहे जीवन देकर ले लो तुम्हारा बदन दिल कहे जीवन देकर ले लो तुम्हारा बदन कितने राजे तुझे देखे के बैरागी बन गए बैरागी देखे तुझे अनुरागी बन गए कितने राजे तुझे देखे के बैरागी बन गए कितने बने गाजे कितने देखे के वपड़ कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. कर दो, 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 क झाल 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 वो करीडूर में दाए हाथ वाला कमरा करीड़ो ऑला करीड़ो अबार करीड़ों हृूवबों लाला करीड़ों दाला करेश वाला करेश हाथ नाए हाथ मेरा दाइं वैल कि कि मैंनलग में औाला थे कि अ counting उन में से अफ़ा हुआ! कि इसदो रचे सन् لखिए गए र inputs ना嗎.... मैं औरी आमक्सीन खरेंः…! कि अजे अजे और देक कि अजे ए्क नजे़। कि मुशे पिक अनी के बाल ग вм Cleese 6 पर देते बाल... ते कि यрем corrections हुआ है! लाओ बाओ झाल बाओ झाल से झाल एड़ झाल शुम् दोड़ान, यारे लोड़ान, यारे नुम् यारे ली लुख घचरणे लुम् आफूर हमारा अपना एक घर होगा और सुन्दर सा एक सिटिंग रूम होगा उसमें एक शांदार सोपा दो साइट चैर्स नीला नहीं पीला सेंटर टेबल चौकोर नहीं कोल ओ कापेट तो भूली गय थे साइट टेबल डाइनिंग टेबल डाइनिंग चेर्ज और एक साइट बोट एक स्टडी टेबल और साइट बोट पे धेर सारी क्रॉकरी और और मेरी गुडिया टेलीफोन बर्टेन और बहुत से फूल अहां इदार नहीं उदार एर कंडिशनल पेंटेन और उस कोने में टेलेविजन और फिर शाम के वागत तुम था के मान दे दफ्तर से घर लौटा करोगे किया करहे थिए, संदाथ किया Isma winter कि अ कोने आफने सिर्थ कि अनल अजर अब कोई लफ्स मेरी शान के खिलाफ जबान से निकना तो अच्छा नहोगा बड़ी शान अज तुम्हारी शान और इज्जत और बिट्या के दहस से जाहिर हो गई तन पे नहीं लटता और पान खाएं अलबता बस अभी चंदा को सारा कर दो और वो तुम्हारे घर में नहीं रहेगी चंदा ले जाओ हमें खुद ऐसी मन्हूस नागिन का पैरा नहीं चाहिए जिस कमभक्त ने आते ही मैंने सुहाब को डस लिया जाओ चंदा लेकिन उन्हें तो कॉलिस के आले ने लिजे वो कान है चलनी कर हमारे घर से कर लो ही आँ चंदा तो नहीं में बढ़ जाओ अब इससे ज्यादा बेज़िती परदास्ता होगी अब मेरे लिजे सब एक फ़गर भी खानाना मुश्किल है चलो चंदा मैं बात से को खाल होता हूँ आओ पिता जी जब तक हो ना आए और इजादत ना दे दे मैं नहीं जा सकती कैसे नहीं जाएगी चलनी कर अब बाबा को बुरबा कर गालिया खिलबा दी और खुद कुछती लड़ने पर आमाद है आओ तो बहन जा जाओकी अब तो हर्गेस यहां नहीं रह सकती किश्च जोड़ा आंप कर दूबगा को ऑख कर दूबान जाओकी अनधा अन्या तो खड़ी दोड़ी फिक्वादवी आने का गालिया तो खड़ी दोड़ी चीतवाद दूब है नहीं हमारे घर में टीवी नहीं रहेगा। लेकिन क्यों। इन्पना लाइं हे लेकी शे enzymes यह भी कोई बात है। टीवी ज़रूर रहेगा। मैं टीवेसे नफिरत करती हूँ। देखो ये मेरा घर है। और तुम मेरे भیबी तुम हो। लेकिन एक वादा करो, जब टेलिविजिन से तुम्हारा जी भर जाया करेगा, तब तुम मेरे और भी देख लिया करोगे ना? घलत, जब तुम्हें देखने से जी भर जायेगा ना, तब टेलिविजिन देखागो. तो ऐसा दिन भी आएगा, जब मुझे देखके तुम्हारा जी भर जाएगा. अन्नू, नहीं बाबा नहीं, ऐसा दिन कभी नहीं आएगा. तब टेलिविजिन कट? कट, बिल्कुल कट. ओ राज्यू. लेकिन इन सब चीज़ों के लिए पैसा कहां से आएगा? ये तुम जानो, पैसा कमाना तुम्हारा काम, घर चलाना मेरा काम. माबाब का एक लोटा बेटा हूं, इतने पैसे तुम मुझे एक चेक से ही दे देंगे. लेकिन तुम्हारे डड़ी क्या, वो हमारे शादी पर राजी हो जाएंगे? सच तो यह है कि मुश्किल है. मेरे डड़ी भी नहीं मानेंगे. तो? एक रास्ता है, क्यों न हम पहले शादी कर ले और फिर उनका अशिरवाद ले? हाँ, ये ठीक है. इससे पहले कि मेरे डड़ी अमेरिका से लॉटा है. कब आ रहे हैं वो? कल. मेरे डड़ी भी कला रहे है. तब तो शादी आज ही होनी चाहिए. आज नहीं, अब भी. ओम सर्व मांगल मांगले, शिवे सर्वासाजे, चर्णे ठ्रिम्बते, चर्णी बॉदू ना राएं नमो सते. बीटी, वर के गले में ये माला पहना दे. बीटा, अब वदु के गले में ये हार पहना दे. अब बेटा, वदु के मांग में सिंदूर भर दे. आपका हार्तिक स्वागत करते हैं बंबई तक प्रीज केट में अनदर सीट मैं इस खटिया आजमी के साथ नहीं बैठ सकता है आम एक्स्ट्रिमली सॉरी सर्ड या फूल टोड़े फर्स्ट क्लास में कोई सीट खाली नहीं है इस एरलाइन से ट्राइवल करने का ये मतलब नहीं कि आप मुझे किसी भी बाजारी मोची के साथ बैठने को कहें चमरे की बद्बू के मारे दिमाग भडा जा रहा है एए मिस्टर एए मिस्टर मोची किसे का तुमने मोची तू मोची तेरा बाप मोची तेरा पुरा खांदान गामेंट एक्सपोर्टर गामेंट एक्सपोर्टर बने फिरते दर्जी हो साले दर्जी और तुम जैसे हजारों दर्जीओं को मैं एक जटके में खरीच रकता हूँ फिर भी रहोगे मोची के मोची दौलत आजाने से इस्जत नहीं आती समझे बाप मरा है पुरानी पेंटों की मरमत करते करते और बेटा भाड़े का सूट पेंटकर इजद का ठेकेदार बन गया अब मारूंगा एक हाथ मुह तरदूगा तेरा प्लीज आप इदर आईए उससे हाथ क्यों मिलाया उससे हस के बाद क्यों की आखर तुमने मझे समझ का रखा मैं तुम्हारा पती हो या नौकर साफ साब क्यों नहीं कहते है कि मुझसे जी भर गया और ये गोरी चमडी भाग गयी है ऐसी है तो छोड़ा मुझे माय के मैं कौन सा तुम्हारे पीछे पड़े है सोचूंग आज के बारे में एक्स्क्यूज मी सर आप सीथ बदलना पसंद करेंगी ताकि ये खुलकर गुल चर्रे उड़ा सके खूब जानती ही तुम जैसी लड़कियों को तुमीने बिगाण है मेरे पती को बैठ है रोजी टिके क्लिया है कोई मुपत सफर नहीं कर रहे है एक्स्क्यूज मी सर आप अकेले हैं जी अकेला पाइटीस साल से अकेला ताक बैंग बैलेंस आप वहां बैठना पसंद करेंगी माई तो ही रोईन का सपम देख रहे थे आप वो हिंदी पिच्चर का विलन के साथ बाइटने को बोलता है जी है आपने खूब पहचाना वह सच मुझे काथ खून कर चुका है सारी सर ओके ओके मिस पाइलेट से के दना के जरा प्लेन हुशारी से फ्लाई करें एक बड़े मन्हूस हजरत सावारियों में है प्रिटिश एवेज की उरान दो एक पांच अब न्यू यू यॉर्क लंडन डेली से आ पहुंची है राज्यू डैडी गुलेन आई होते है लेकिन तुम जाओ यहां से की की आ रहा है मैं कल सुबह तुम्हें फोन करूंगी प्रिटिश वेजिए जए तुमम में की इसा और ने जाओ यूज ने जाओ फिलाए तो आ गई है यहां डैडी भी आगए कस्टम से सामान क्लेर कर वारे है चलो इंडीए भी प्रिटिश का इसांगी इसांगी ने लोल हाई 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 वाई यूल इसे रो बेटा, कैसे हो? लीटा को पैचाना? हलो. हलो राजू. लीटा जिनिवा की फ्लाइट से आई है. बेटा जा समान अभी तक कस्टम में है. समान क्लिया कराकर तुम उसको अपने साथ ले आना. हम लोग चलते हैं. पाइंट सी यू. कमान, हाव यू बेट लाव? कैसे हो जॉनी? तुम अच्छी तरह से जानती हूँ. मेरा नाम जॉनी नहीं, राजू है. और जो लड़का मुझे पसंद आजाए, उससे मैं जॉनी के नाम से पकारा करती हूँ. अच्छा, कितने जॉनी आचुके हैं तुम्हारी सिंदगी में? हाई, लेकिन अब तो सब जॉन्यों को हमेशा हमेशा के लिए भूलाना पड़ेगा. सिवाए तुम्हारे. क्यों? हिंदुस्तान में मर्द ऐसी ओरतों को बसंद करते हैं ना? ये तुम आउरत, मैं मर्द कबसे हो गए? तुम नहीं जानते? तुम्हारे और मेरे डैडी ने फैसला किया है कि तुम और मैं आउरत और मर्द बन जाएं. इस तरह दो बिस्निस हाउसे एक एंपायर बन जाएंगे. चेर्ज. क्या मतलब? मतलब नहीं समझे. वो धूब. मतलब है शादी. ये कैसे हो सकता है? आरे मैं भी तो यही कहती हूँ. कि ये कैसे हो सकता है? बिना एक दूसरे को जाने, समझे, भला. ये शादी कैसे हो सकती है? तो तुम्हें ये शादी नामन्जूर है ना? मैं इस बीच तुम्हें जान भी तो सकती हूँ. क्या मतलब? तुम नहीं जानते, लड़का, लड़की, एक दूसरे को कैसे जान सकते हैं? अन्नू, कैसी हो तुम? मुझे तुमसे बहुत जरूरी बात करनी है. मुझे भी. बहुत डर लग रहा है मुझे. मैंने कल रात एक भयानक सपना देखा. खपराव नहीं, सब ठीक हो जाएगा. मैं तुम्हें साड़े नौब जिम्लता हूँ. मैं तुम्हें फ्लोर रेस्टरेंट मिलता हूँ. बेटे, हमने तैक कर लिया है कि बिये पास करते ही तुम अमेरिका जाओगे. वहाँ रीटा के डैडी तुम्हारा सब बंदोबस कर देंगे. और याद रहे, रीटा हमारी महमान है और तुम्हारी हम उमर. अपनी उमर की जरूरतों को तुम हम से बहुतर समझते हो हैं. हमने उसे प्रामिस किया है कि तुम उसे बंबई घुमानी ले जाओगे. अरे, अभी तक जागी नहीं, चाहाओ उसे जगाओ. और देखो, रईस बाप की एकलौती बेटी है, उसे तुमसे कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए. हम? तीटा को नहीं लाए. तेदी, तेदी वो सो रही है तेदी. पर मैंने ते तुम्हे उसे जगाने के लिए भेजा था न? हाँ तेदी, लेकिन... तो भाई जगाओ उसे, नहीं तो सारा दिन सोती रहीगी. तीटा? तीटा? मैं, मैं, मैं राजू हूँ. कमाल है, जो सपना मैं बंदाँखों देख रही थी. वो खुली आँखों भी नजर आने लगा. जीटा, मैं, मैं तुम्हें जगाने आया था. तो कौन सा पाप करने आये थे? छोकरी की तरह लाल तो ऐसे हुए जा रहे हो. जैसे ये सब कभी देखा ही नहीं. स्वामी दी! घेरवे वस्त्र पहन कर महालक्ष्मी की मंदर में धुनी रमा कर बैट जाए. चाय तयार है. चाय तयार है. बेटे, तुम जल्दी से तयार हो जाओ. तुमे रीटा को बंबई घुमानी ले जाना है. लेकिन अंकल मेरा महालक्ष्मी की मंदर में जाने का कोई इरादा नहीं. मंदर? मैं समझा नहीं. जाने दीजिए अंकल. ये मेरे और राजु के बीच राज की बाते हैं. ओ, तो तुमे राज की बाते भी शुरू हो गई हैं. सुना तुमने, तुम्हारा बेटा तो बहुत तेज निकला, हैं? लेकिन बाप से तेज नहीं. पैड़ी, मुझे तो कॉलेज जाना है. कॉलेज? और आज संडे को. परखोडार, अब तुम जहां भी जाओगे, रीटा तुम्हारे संग संग जाएगी. कमान केड़ाब, कमान केड़ाब, जाओ जल दूचे, तयार हो जाओ, जाओ बिड़ा, तयार हो जाओ. कैसी लगतियों, अंकुल? ब्यूटिफुल. ब्यूटिफुल. अ, देखो, हम दोनों का आई डिनर बाहर है, और वो केसर संग छुटी मांग रहा है, पिक्चर रहने के लिए, तुम लोग अपना बंदोबस कर ले ना. बाबाई, अंकुल. बाई. इक्सक्यूज मी, आपके गड़ी में टाइम क्या हुआ है, साड़ी तरस. प्राजी, जब भार जला जाता है, तो घर सूना सूना सा लगने लगता है. लगता तो है, लेकिन जवान बेटे को सारा दिन घर में भी तो नहीं बढ़ा सकते. एक आइडिया आया. क्या? तुम तयार हो जाओ. किस बात के लिए? एक और बच्चे के लिए. शरम नहीं आती? इस उमर में ऐसे बात करते हुए? उमर तो हो गई है, लेकिन इतनी भी नहीं के दादा ना बन सकते. मैं बोलते की बात कर रहा हुए? वैसे तुम क्या सोच रही थी? हाटू भी. हलो. मैं राजू से बात कर सकते हूं, प्लीज? राजू साहब रीटा मिम साब के साथ बाहर गये हैं. किस के साथ? रीटा मिम साब के साथ. मैं बेरी बात मानो, ये लो और घर जाओ. लेकिन पॉली, तुम्हें बी स्टूपेड, सबने भी कभी सच होते हैं. लेकिन नौकर ने फोन पर कहा था, कि वो रीटा के साथ गये हैं. जब तक राजू नहीं मिलता, तुम्हें कैसे पता चलेगा कि ये रीटा कौन है, उसकी क्या लगती है, जवान या बुड़ी? चलो घर जाओ, नहीं तो की-की, और कुछ नमक मिर्ख लगा देगा. जाओ. घर जाओ, बाइ-बाइ. चलो जाओ, जल्दी करो, सन्यासी जी. आओ. प्श्ट. ये क्या है? सन्यासी जी, ये बर्खा मैंने नहीं. आपके भगवाने भीजी है, आपको मेरी करीब लाने की. रीटा, मुझे ये सब बातें बिल्कुल पसंद नहीं है. अरे सिर्फ बातें तो मुझे भी पसंद नहीं, तो कुछ और करें? क्या? ये? रीटा, पागल तो नहीं हो गयो तुम. तुम भी कमाल करते हो. लगता है अंकल से शिकायत करनी पड़ेगी. रीटा, कपड़े बदल दो, नहीं तो सर्दी लग जाएगी. यॉरप में कोई ऐसे भीग जाए तो उसे ब्रैंडी पिलाते हैं? क्वर अग में जाएगी यॉरण तो, पड़ी अगाता हुआए यॉर तो, यॉर यॉर वदाएगी यॉरा तो. अच्छा शिगर नहीं समझा जाता है यॉर्प में और दो ट्रिंग पीने के बाद क्या अच्छा है क्या खराब कुछ परवा नहीं क्या कहा था कि कपड़े नहीं तो सर्दी क्याँ क्या्स क्याँ क्याँ कुछ खोने को दिल करता है कुछ पाने को दिल करता है कुछ खोने को दिल करता है ये प्यारा के हिसही चल जाने को दिल करता है जाने कर जाने जिन्दगी भै तुमसे दिल लगाने को दिल करता है कुछ खोने को दिल करता है, कुछ पाने को दिल करता है कि प्याराग हिस ही जन जाने को दिल करता है रबने मुझे एचिसे रूप में बनाया रूप वो दिखाने को दिल करता है रबने मुझे जिस रूप में बनाया रूप वो दिखाने को दिल करता है खून के हर खतरे में छुपी जो आप वो भुजाने को दिल करता है बदन की हद से गुजर कर दिल में उतर जाने को दिल करता है कुछ पौने को दिल करता है कुछ पाने को दिल करता है ये प्यार आगी ही सही जम जाने को दिल करता है जानी, है जानी, जानी प्यार, अगन है, मौम का तन है देख के तुम को पिढ़ले न के रहे प्यार अगन है, मौम का तन है देख के तुम को पिढ़ले न के रहे आरमा दिल में जाग रहे साघर में कोई तुम पाजे से हमेशा के लिए तुमें समा जाने को दिल करता है कुछ पाने को दिल करता है ये प्यारात ही सही जल जाने को दिल करता है जानी, है जानी जिन्दगी भर तुमसे दिल लगाने को दिल करता है कुछ खोने को दिल करता है, कुछ पाने को दिल करता है तुम तो यू घबरा रहे हो, जैसे कि मैं तुम्हें खा जाओंगी लेकिन कुछ सोचो तो मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगती क्या तुम बहुत अच्छी हो, लेकिन मैं, मैं मजबूर हो मजबूर? हाँ, मजबूर क्योंकि मैं किसी और से प्यार करता हूँ प्यार ही नहीं हमारी तो शादी भी हो चुकी है शादी? तो तुम तो तुमने यह से बाते अब तक, अब तक मुझसे क्यों चुपाई रखी? डैडी नहीं जानते पता चलेगा तो नाराज होंगे भूल जाओ इन डैडी किसं के लोगों को, इनका बस चले तो वो अपने बच्चों को दोर से बांध कर, कठपुतली का नाच न चाए आज आज आपने मुझे आफिस में बलाया? बेटा दफ्तर की बात है, दफ्तर ही में अच्छी लगती है मैंने सोचा के जो कारबार तुमें कल सम्हालना है, उसकी कुछ जिम्यदारी तुमें आज सौंपती जाए और फिर आपका इतना अबला धंदा आया और उपर से रीटा के डैडी का धंदा, मुझे अकेले से नहीं सम्हाला जाएगा, ओ नो डैडी मैं, मैं कुछ समझा नहीं हाँ बेटे, रीटा और तुम्हारी शादी के बाद उनका कारबार भी हमारा हो जाएगा दो कारबारों की शादी तो आप कर सकते हैं डैडी, लेकिन मेरी शादी से पहले आपको, मुझे से कुछना पड़ेगा बच्चों की शादी व्याद के फैसले बुजबरग अपनी मर्जी से करते है और मेरा खायल है कि अपनी शादी का फैसला करने का हक सिर्फ मुझे है कोई लड़की है तुम ही नजर में ची, एक है हुआ, ओके हमारे बेटे की खुशी, हमारी खुशी, उससे शादी कर देंगे, नाम, पता अन्नू, सेठ प्रदीप राय चादरी की बेटी उससे तुम्हारी शादी नहीं हो सकती क्यों? तुम किसी लड़की को सड़क से उठा लाओ, क्या हम उससे अपनी बहु मान देंगे? अन्नू, सड़क पे पली हुए लड़की नहीं है डाड़ी, और मैं उससे शादी घर चुगा हूँ उस, उस मोची की लड़की से? जी यह जानता है कि उनसे हमारी खांदानी दुश्मनी है? जी हाँ यह जानता है कि उनके कारण मेरे भाई की जान गई? और यह भी जानता हुए कि आपके कारण उनकी बहन आज भी कुवारी विध्वा बनी बैठी है आपको और कुछ कहना सुनना है? नहीं ना? हैरी, मैं तेरे घर ठर सकता हूँ? कुछ दिन के लिए? क्यों? क्या हुआ? मैंने घर छोड़ दिया है घर छोड़ दिया है? क्यों? ज्यादा सवाल मत पूछ यार हाँ या ना? हाँ बाबा हाँ लेकिन तु पहले अनु से तो मिल ले रो रो कि उसने अपने आखें लाल कर ली है अनु, तुम्हारा रुमाल मेरा नहीं है आज शाम को क्या कर रही हो? क्यों? पिक्चर चले जाओ तुम्हारे साथ क्यों? क्या होगा अनु जिसे हम दोनों ने मिलकर बनाया था वो घर तो कपका तूट भी चुका क्यों अनु, तुम्हारे साथ हम बनाएंगे घर सपनों के शहर हम बनाएंगे घर पलभर में ये बना ये गिरा सपनों के शहर हम बनाएंगे घर हम बनाएंगे बनाएंगे साथ क्यों बनाएंगे रहा क्यों पिक हम भी तुम्हार क्यों आर वाग मिलकर पिछार चांदी का रंग हीरे का रूप घर पे मेरे सोने की धूप कल तक जो था होगा नकल दिल का मेरे शीश महल खो गई रोशनी सपनों के शहर हम बनाएंगे घर क्यों हो जुदा मुझसे खफा आजाओ तुम ना दो सजा मौसम हसे गुलशन हसे घर पर मेरे आंगन हसे रो रहा दिल मेरा सपनों के शहर हम बनाएंगे घर पलभर में ये बना ये गिरा क्यों घर ना दो मौसम मौसम इंजम दो दो मौसम Mitte रहादो मौसम क्यों का दो मौसम के इंजम मौसम के बनाएंगी हुआ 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 है यह सच होता तो क्या राजु तुम्हारे ले घर छोड़ता मैं क्या जानू आज शाम कुछ डिस्को थेक आ रही हो ना मैंने उसे भी बुला है किसको राजु को पगली और किसको अब क्या रखा है राजु अब वो पहले वाला राजु नहीं रहा तुम आओ तो सच जूट का पता चल जाएगा शाम को छे बजे बाई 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 यह राजु कौन है हम सब अच्छे दोस्त है पॉली हैरी राजु बाकी सब तो चीक है लेकिन राजु से तुम्हारा मिलना हमें अच्छा नहीं लगता डैडी कीकी में आपके कान भर दिये हैं राजु तो बहुत अच्हा लड़ो करहा है जिसे हम अच्छा कहें वह अच्छा है जिसे और बुरा कहें, वह बुरा है दैडी आप एक बार उसे मिल तो ले हमें उस दर्दी के बच्चे से नहीं मिलना और आज के बाद तुम भी नहीं मिलोगी लेकिन डैडी मैं उसे त्यार प्यार नहीं मेरे खांदान को बरबाद किया है और अब ये भूत इस पर चिपक गया है जब तक प्यार का बुखार नहीं उतरता इसका खाना पीना बंद कर दो किकी ले जाओ इसे कमरे में बंद करो अनू, सो गई हो गया आंटी, आप कब आई? यूही थोड़ी आख लग देती पगली, इस वक्त सो गई तो जिंदगी भर सोती रहोगी और वो तुम्हारी रात देकर लौट जाएगा जाने वाले एक बार चले जाएं तो फिर कभी लौट करने ही आया करते अनू, तुम चली जाओ आंटी, ये आप कह रही है हाँ, ये दुनिया है ना इसे अपनी आउलाद की खुशी भी नहीं देखी जाती इससे पहले के तुम्हारी खुश्यां हमेशा के लिए छीन ले भाग जाओ अनू, भाग जाओ अगर डैडी बिगड़े तो उनका सूचोगी, तो मेरी तरह स कुरसी से बंद जाओगी मैं वही ना कर सकी, जो मैं तुम्हे करने को कह रही हूँ आप? हाँ मैं प्यार, एक मौसम है जो जीवन में सिर्फ एक बार आता है मेरी जीवन में भी ये मौसम आया था तुझ में हिम्मत है अनू, हाँ आंटी तु भाग जाओ, इससे पहले के वो आजाए तु भाग जाओ, भाग जाओ अनू पगली बाप का घर छोड़ते हैं हर बेटी रोती है लेकि जाओ अरी, प्यार में तो लोग दुनिया छोड़ देते हैं तु ने तो सिर्फ घर छोड़ा है और फिर हम लड़कियों को एक ने एक दिन पाबुल मुरा बस बकवास बंकर अभी अच्छा बाबा, बंकर दिया पता नहीं बिचारे राजु पर क्या बीती होगी मैंने उसे ठीक से नहीं समझा न बिचारे को मेरे का घर छोड़ना पड़ा पता नहीं वो मुझे माफ करेगा या नहीं अरीब पगली वो प्यार ही क्या जिसमें माफी मांगी जाए और वो यार ही क्या जिसकी बाहों में सिमट दुनिया की खबर रहे लेकिन पॉली वो अब भी सामने आ जाएगा तो एक बार हाथ में हाथ थाम उसकी आखों में जाकोगी तो पूछूंगी कि जिस दिल में यार का प्यार है उस दिल में माफी के लिए भी कहीं जगा बचिया क्या साजन से मिलन होगा चुपना शर्माने के दिन आ गए चुप मुडे अच्छा सुनो तुम्हारा मेसेज राजू को क्लास में पहुंचा गया है जैसे एकलास छूटी वो सीधा यहां और फिर साजन से मिलन होगा भागो भागो यहां से जल्दी वहां मेरे साथ इदर आख पॉली यह भूद यहां कहां से आ गया सब का अम गरवड करते का पॉली कुछ पॉली कुछ पॉली कुछ पॉली सोच पॉली पॉली सोच अरी यह तो बेहोस होगी अप क्या होगा मर गये अपक्या होगा अनुव अब क्लास चूट गया है, राजू आता ही होगा, तुम दोना उनुको डॉक्टर के पास ले जाओ, कीकी को मैं संभालती हूँ ठीक है कीकी कीकी कीकी, मुझे भी चक्कु चलाना सिखाना अब आप अंदर जा सकते हैं मैं तो घबराई गया था तुम लोगों के अभी शादी भी नहीं हूँ जी शादी तो हो चुकी है भगवान के मंदिर में आर उशादी में न तुमारे माबाप थे न कोई गवा नहीं तुमारे पास उशादी का कोई सबूत वशे तुमारे उमर क्या है जी इक्कीस साल पूरे एक्कीस जी कुछ चार मेने बाके हैं और उननीस साल की होने के लिए अभ्यानों को तीन मेने बाके हैं इसका मतलब है कि कानून इन तोर पर तुम लोगों की शादी नहीं हो सकती आप तो एक ही हल है तुम दोनों के माबाप तुमारे शादी कराएं वो तेक दूसरे की सूरत तक तेखने को तयार नहीं माबाप तुम्हारे शादी करेंगे ने, और कानून तुम्हें शादी के इजादत देगा ने, क्योंकि तुम्हारे उमर कम है अगर माबाप बनने के लिए हमारी उमर कम नहीं, तो शादी करने के लिए कैसे कम है यह सवाल मुझसे नहीं, कानून बनाने वालों से पूछो अजीब कानून है यार, माबाप चाहें तो बच्चों का भी ब्यार आजा सकते हैं लेकिन हम, हम अपनी मर्जी से शादी भी नहीं कर सकते हैं अरे नो प्रॉब्लम यार, चार महीने की तो बात है, तब तक तुम दोनों मेरे घर में चुपे रहो और फिर बजेगी शहनाई और फिर किसी ने अन्नू को खाना दिया भी तक वो मैंने सुभा जो कहा था घुसे में कहा था तुम क्या समझे, कि मैं सच मुझ अन्नू को भूका पैसा रखूँगा राम सिंग, खाना लाओ मैं अपनी अन्नू को आज अपने हाथों से खाना खिलाओंगा क्या बात है अन्नू भाग गई ड़्यादी भाग गई? कैसे? अन्नू को तुमने भगाया मैं पोछता हूँ अन्नू को तुमने भगाया है? हाँ क्या हो? इसलिए कि मैं भाग नी पाई थी इसलिए कि मैं नहीं चाहती थी कि वो जन्दगी भर मेरी तरह कुवारी बैठी रहे इसलिए कि प्यार करना कोई जूरू नहीं भगवान का सबसे बड़ा वर्दान है इसलिए तुमने जो मेरी साथ किया था वो उसके साथ ना कर पाओ इसलिए ये नफ्रत और जल्म का सिलसला हमें शकले खतम हो जाए इसलिए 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 तुम पागल हो गए एके मेरी साथ पलीस टेशन चले पलीस शगुन कुछ अच्छे नजर नहीं आता यार आजू भाग आओ बच्चू आओ पुलीस तुम्हारा ही इंतजार कर रही है तो चलो मैं कौनसा पुलीस से डरता हूं क्या नाम है तुम्हारा जी हैरी हैरी बहुत दोस्ती है तुम्हारी उस हरामजादे से किस से उसी उल्लू के पठे से जिसने मेरी बेटी को भगाया जी कहा है वो सापका बचा राजू मैं उसका खून पी जाओगा देखिए आपको ऐसी गंदी गालिया नहीं देनी चाहिए जो सर से पैर तक गंदगी से भरा है उसके जबान गंदी नहीं तो और क्या होगी कच्रे के डब्बे से ढकनट आईए तो बदू ही आएगी जिस हरामजादे ने मेरी बेटी को भगाया है उसे गाली नहीं दू तो क्या फूलो के हार पैनाओ वो मेरा बेटा है तुम उसको गाली दोगे तो क्या मैं चुपके से सुनता रहूँगा एक बार नहीं कहूँगा हजार बार कहूँगा लफंगे का बेटा लफंगा क्या कर लोगे मेरा तुम अरे मोची तेरे ही बनाए वो जूतों से मार मार कर सर गंजा गंदी आप लोग हटिये लेट में इंक्वायर मुझे कुछ पूछने दीजे राजू और अनू कहा है अभी अभी तुमेरे साथ थे किकी को देखा तो भाग गए भाग गए कहा ये मैं नहीं जानता ये एक छूट बोल रहा है छूटा तू इंस्पेक्टर साब एक नाबालिग लड़की को वरगलाने की सजा क्या है साथ साल इंस्पेक्टर आप तो आज की मौडनी लड़कीं को पैचानते हैं अपने खर्चे पूरे करने के लिए अमीर लड़कों को फसाती है एक नजर उनके दिल पे तो दूसरे उनके पकट पे होती है उन्हें भला काउन वरगलाएगा अन्यू किसी फुटपाद छापे की नहीं करोरपती बाप की बेटी है दौलत आने से इसत नहीं आ जाती कहलाएगी फिर भी मौची की लड़की तेरे बेटे से तो बाद में समझोगा पहले तुझसे तो नपडलू मेरे अंदर भी कब से आग चल रही है तेरे लहो की चीटों सही बूचेगी आजया आजया लूद आप लोग फिर उलजगाए प्लीज प्लीज क्या तो मंदाज़ा लगा सकते हो कि वो लोग कहा गय होंगे? जी नहीं गुड अफरनून गुड आ हेल्प यू? एक कमरा मिल सकते है? आपकी बुकिंग है? सॉरी, नौ अपमेडेशन पीना समान के हम कमरा नहीं देते माया रानी, हमारा काम कब होगा? अरे मुवे, चाबी तो दे लेना, चाबी वो एक कमरा मिलेगा? कितने कंडे के लिए चाहिए? यही कोई दो-चार दिन के लिए दो-चार दिन के लिए 40 रुपे पड़े अडवास राम सिंग सापको 203 में लेकर जाओ क्यों छुमिया बहुत दिन के बाद आयो क्या बाद है? कुछ अजीब सी जगह है पर क्या करें? मजबूरी जो है राजू तुम्हे मेरे कारण कितने दुख उठाने पर रहे हैं न? अरी पड़ी तुम्हारे कारण मुझे इतने सुख जो मिल रहे हैं ओ राजू मैं तुमसे कितना प्यार करती हूँ कितना? इतना पस? इतना? इतना? पस? सिर्फ इतना सा? अच्छा और तुम मुझसे कितना प्यार करते हूँ जितना तुम मुझसे प्यार करती हूँ उससे ज्यादा ये चीट छोड़े चोड़े कमीने शोड़े कैसा है? जाँ शोड़े करते हाता हाँ अनु भागो, पुलिस करेड़ा है आनु कि अब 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 कि अब अब व, अब अ मभ Snake, म कि … इंग। व, हो, कि अब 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 अबगड़क मुझी क की ओटना मुझी। वो हुमारे फे पग्र के दियों पग्री अनु कहा है यहीं कहीं होगी यार माता जी आप जाएए यहां से आपसे कहाना जाएए यूँ सरपे चरके खड़ी है आप एक बदमाश्ट को हम पर शक हो गया था यार अनु कहीं भस नहीं जा यार मैंने उसके चुट्टी बोलाना चुटा नहीं है अनु अरे यह चकर तुमने कब चलाया जब तुम नहीं यह चकर चलाया माप करना मामी जी बाप किया देवर जी लेकिन जीट मेने स्टेशन का चप्पा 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 चान मारा है मेना ख्याल है बोलो गया नहीं है वो दो क्रोड के हीरे लेकर भागी है अब एक बेवकूफ अगर वह हाथ से निकल गई तो मैं तुझे जंदा रही छोड़ूँगा लेकिन मैंने उसे हर जगा तलाश किया है कोई जगा नहीं छोड़ी तलाश करो वो प्रेश भी बदल सकती है और खाभी पहन सकती है और खाभी पहन सकती है बस मैं अब या फिर उन समयता है राजू सुबह ओ गई उठो वाँ अचाणा दीया नहीं तुम्ही जलीत से फुर्का पहन लो तर्वादा तो कुझ ये? हाहा! ा! हाह! मैं अका... कुल explosive के लिए हाए लुटना... जय वखंगा! क्या अच्छी बंगर! क्या लिए है?? कि अचीत प्रीडराई एन्य लाए। खखचिआ कुर उखचिब का पां! प्रौणी वए्र tow biss इएके बाचे प्रौणी एकाप्रव ईाल प्रौदे प्रौण प्रौफे एकाप्र है ओनी जोदे अरे कोई है कोई है कोई है बाबा कोई है देखते नहीं मैं हूं भैंस है और क्या चाहिए जी मैं मुझे आपकी मदद चाहिए जाओ जाओ मुझे फुर्सत नहीं है तुम आगे हैं मैं जानती थी तुम ज़रूर आओगी और मैं वे कितनी पगली हूँ जाकते सोते जिसकी रात देख रही थी वो आया और उसे ही लोटा रही थी जी वही तीखे ने नक्ष वही बाल वही रसीले होट टैडी कहते थे तुम्हारे सपनों का शैजादा पैदा ही नहीं हुआ लेकिन मैंने तुछ से पहले आपको कभी देखा ही नहीं सपने में भी नहीं नहीं बात यह है कि मुझे चल्दी ट्रेन से फेका गया है टार्लिंग तुमने यह नहीं सोचा कि तुम्हीं यहीं क्यों फेका गया कहीं और क्यों नहीं जी इसलिए कि दाता को मेरा और तुम्हारा मिलन मंसूर था मैं तो यह पूछने आया था कि आगले स्टेशन पर ट्रेन पकड़ने के लिए किसी ट्रांसपोर्ट का बंदबस हो सकेगा तो क्या तुम जाने के लिए आया हो क्या मैं तुम्हें पसंद नहीं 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 ऐसा मैंने कब कहा आप सच मुछ बहुत संदर हैं लेकिन मेरी बीवी ट्रेन पर है और गुंड़े उसके पीछे पड़े हुए क्या तुम्हारी बीवी भी जी तो यह जनम भी इंतिजार में बीट गया लेकिन एक वाधा करो अगले जनम में मिलोगे तो कुवारे मिलोगे और मुझे भी कुंडों से बच्चाओगे न वाधारा तुम्हारी बीवी संदर है जी क्या तुमने कभी दूर दोहा है क्या या कभी कोशिश की है नहीं तुम जाके दूर दोहो मैं तुम्हें स्टेशन ले जाने के लिए तैयार होती हूं अम सॉरी भैंस जी बस आज ये गुस्ता ही कर लेने दीजिए खूर ये मात देखिए मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको बहुत प्यार से छूंगा कहां से शुरू करूंग कहीं गलत पकड़ लिया तो मार ना पड़ जाए हां सॉरी माता जी वह मिस्टर चीप तयार है हे भगवान थैंक्यू शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया अरे सुनो अगली बार तुम्हे कोई चलती करेंसे फेके तो उसे पहले ही बता देना कि तुम्हें दूद दोहना नहीं आता हां बता दूगा और सुनो फुर्सक से आना अगले बार अभी जवान हो अग बहुत कुछ सीखना है अच्छा और अगले जनर में शादी मत करना अब अबाद अबाद रच्छू रच्छू बता इसे नहीं आथ आड़ अबाद पॅGGा आध ये शराबी कौन है शामू काखा यहां की रखवाली करता है पीथा भी तो कुछ नहीं यूँ ही मस्त रहता है शामू काखा कौन है अरे छोटे सरकार मैं भी कहूं के शामू के बारे में ऐसी बाते कौन बोल सकता है आरे भागवान अरे देखो तो बाहर कौन आया है यूँ कला फार फार चिला रहा है शराबी कहीं का ये कला अरे इधर देखो हाँ बाबू राम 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 आपने साधी कर लिया अब मुझे ख़बर भी नहीं किया बेटा जबसे आपके दादी का देहान थुआ मैं तो सब कु ये नहीं जानती चोटे सरका लंबे सफर से आ रहे हैं कुछ खाने पीने का बंदबस करो हाँ ठीक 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 चलो बाबू हाथ मुधो कर आराम कर लो हाँ अ, इहितते हैं क्के भेटावा हुआ है . व्या ए्क भेटां उह्या सirmुक पिति चुम स् mechanics 415 ra if we were पहले क्यों नहीं बताया क्या कि तुम और अन्नु देश के बहुत बड़े नेता हैं नेता अरे हाँ लीडर अख़बार में तो लीडर लोग के फोर्बू चपते हैं हाँ बेटा मुझे ये तो मालूम था कि तुम बहुत बड़े आदमी बनोगे लेकिन ये नहीं मालूम कि लीडर बनोगे और शादी भी लीडर आनी सही करोगे हमारे तो भाग खुल गए मालिक का लिडर हाँ कर दो हमारा हाँ पगली रुक मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है थोड़ी दिन अपना ख्याल रखो लेकिन तुम तो परवाही नहीं करती तुम्हें तो इस समय घर से बाहर पाउं भी नहीं रखना चाहिए बेटी काकी तुम्हें कैसे पता चला कि यह मा बनने वाली है लो यह बाते क्या चुपा ऐसे चुपती है बेटा यह लो क्या मुझे देखने को कह सकता है कि मैं बाप बनने वाला हूं अब जाने भी दोहा है यह तुम्हें तो घर से भाहर कदम भी ने रखना चाहिए ना जैट मन में पॉली मेरे मन में मन में मन में पाली, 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 आप लोगने पास कुछ पैसे, नारूपी कोई नेगे देखे, मार्च पीना भादी पुरी जीग है, अम्बिय लखे हम मार्ने, नारूपीने, आप लोगने काले गुत्ते भागने जारे? माना जी आपके बाद पैसे होंगे आप जारू की खरी? मैं रहं आपे हट पाल सगसी में भी तिये के ला होंगे लाए का लेख रहा हि इस वुटफाड तिम लोगी शामत आ गई वी वास अमर्ट शामत आ गरिख दॉट शामत दॉट शामत आ चारीं का आप सब लोहों को इंकजाद था वो अब आन पांची है जवान दिनों के अर्मान और आज की उदास नसल के जजबात की तरजमान श्री अमीता बच्चन इसे आज तक आप लोगों ने फिल्मों में या फिर सपनों में देखा है वो आपके सामने आया ही चाहते हैं और जिस लड़की के नाम की पर्ची निकलेगी उसे श्री अमीता बच्चन अपनी पाहों में ले लेंगे लीरा मतलब है उसे उनके साथ डांस करने खाव वभागय भी प्राप्त होगा सद्ध्य Computer के बच़् है श्री अमीता बाlor लीरा वाएड़ कामेगा दैकांडर कर दो के सिर्फार हो है कमेगा वान सिर्फार प्राप्ससमिव कर्शोर देखर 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 पे देखरो प्रीज कर्शोर प्राइव अभी जे हैं व्हुंए जे मौवरों। मेरा जी तो जही चाहता है कि इस हौल में जितनी खुबसूरत लड़कियां सबके साथ नाच सको लेकिन मजबूरी है परची पे जिसका नाम निखलेगा सिर्फ उसी के साथ नाच पाऊगों पिंद्या जी लाइए लेएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए झिन कर देंैं झी ने झाँ को झाल झी कि झाल दोल कि यजूँ को जड़ों अज़े करें लया मैंगा हुआ हुआ अज़े ए जटने लिए गापना लिए इड़ो है कर दो दो जो जो जो, अचैँ एकाराज। रूठोना घड़ी घड़ी यू तुम चोटी चोटी पात त दिल मेरा तोड़ोना रूठोना रूठोना गड़ी गड़ी हूँ तुम छोटी छोटी बात अब दिल मेरा तो रोना भाला तो रोना थाला रोना तुम डोटी बाला तो वड़ी ca। राला तो यूजरी गड़ी दिल मेरा जाएके लड़ी आरमा तहे लाखो मदर्वक्त है तम, जो बर मिले प्यार में उसे गुजारो सनम आरमा स्थो HIV सित्पर में उसे गुजारो सनम तिंस तमकर ध्यार पंद 我न चुमकर घुस्ता चटो ना शुभाना शुभाना काजर समना शर्रूपन कृनग कर भुस्ता और ना गड़ी ठरा गड़ी तुम चैटी ञर्राल मेरा टोण fällt ना खड़ी घड़ी यो तुम चाटी चाटी बाप पे देल मेरा को लोना नाचो जरा हाथो में तुम हाथ लिये मस्ती में तुम जुमो मुझे साथ लिये नाचो जरा हाथो में तुम हाथ लिये, मस्ती में तुम जो मुझे शाथ लिये रहनाने चंग में तरंग तरंग में मुखडा दोड़ना रहनाए चंग में तरंग में तो जंग में मुखडा दोड़ना रूठो डा लुच्वाना सब्सक्राइब कर बक में पूनि को इस भी टाय। किर देड़ लगिर लुटत अभी लगाए लुटत वलाहत भी लुटत जाचार एाज राए राए लुटत वड़ लुटतम है झाल झाल हुआ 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 है कहा गया वो हराम जादा पता नहीं हमने सब जगा ढूंडा उसे ना जाने वो कहा चला गया तुम लोग उस तरफ जाओ चल चकू चल मेरे साथ राद काफी हो गया किकी कोहा हुआ है कर गभ ऱऑने की वक उव खिता हुआ हुआ है का थाजा भ पताद संस्क चपता। हँआ है आपी मुझे बजा लीजी न बेहन जी अब मैं तेरी बेहन लगती हूँ आपने लगते बेटे को भी घर से निकाल दिया मैंने निकाला या वो खुद घर छोड़कर भाग गया नचारा भूका प्यासा नचाने किस हाल में होगा जाते हुए घर से कुछ पैसे भी दोले की नहीं गया भूका प्यासा माई फूर्थ अंकल अंकल कीकी ने मुझे मारा जरूर तुमने कोई शरारत की होगी नहीं अंकल मुझे मारा भी और राजू का एड्रेस भी छीन लिया तु जानता है राजू कहां है जी हां दादी मा के फार्म पर और तुने आज तक ये बात हम से छुपाई रखी हुल्लू का पठ्था चलो जी जल्दी करो कि ताले बाप आये ऐसी दोस्ती से कंभी किसी का भाई पीठता है तों कभी किसी का भाप किस के लिए बुन रहे हुद अरे भैईuda किस के लिए बुन रहे हुद जेट इसे तो भूग लगिया है अच्छा, तुम्हें किसे पता चला? अरे, मैंने उसके रोनी के आवाल सुनी आए तुम्हें पता चला के ये लड़का है या लड़की? अरे, बुद्धु, अगर रोता है तो लड़का और अगर रोती है तो लड़की इतना भी नहीं पता तुम्हें मूर्ख डाड़ी तुम्हें? तुम्हें? आज, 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 बास, बास, निकल, आज निकल, तर्थधी के अला, तू बबाय आज, आज, आज झाल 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 लाटाथ अगर तुम जीत दीगाई तो मैंसे हार में बद दूँगा सुरंदर मान सौनी जौलत से इजग का सौड़ा नहीं किया जाता कभी लेकिन एक कप्ड़ का मैं पहरी किया जानेगा इसे मोची दर्जी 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 मोची कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अंच वह अधाद पत्नाश तेरी बेटी जिसरे बेटे को भगाया तो हमारे खांडान को गाली दी तुमको और तुम्हारे बेटे को गाली नहीं दिन तो क्या तारीफ कल तुमारी पहले मेरी बेन की जिन्दे की बरबात की और उसके बाद मेरी बेटी के पीसे पढ़े हो तदी प्राय पुरानी जखम न छेर नहीं तो खुन खराबा हो जाएगा अरे धमकी किसे देता तो यहां भी किसी ने चूड़ियानी पहनी आज तो फैसला होई जाए अज तो फैसला होई जाए सरकार अच्छा हुआ आप समय पर आ गए जल्दी से कलरी डाक्तर का बंदबस्त कीजिए नहीं तो आपकी बहूं उसके बच्छी की जान खतर में पड़ जाएगा मेरे कोई बहू बहू नहीं है सरकार यह क्या कह रहे हैं आप घबरामत बेटी घबरामत मैं भी डॉक्टर लेकिया आता हूँ तो घबराना मत बेटी मैं राजू जाएगा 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 जाए कर दो हुआ है! अगाव झाल, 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 झाल. वो, झाल, झाल. झाल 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 मेरी बहु की जान बचाले लीज लीज अलाओ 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 बढ़ाई हो बाबू बेचा हुआ बेचा आप कप उता अब आप दादा बन गए और मैं है नाना बच्चे की आखे बिल्कुल मुझ जैसी और माथा बिल्कुल मुझ जैसा नाक बिल्कुल राजु जैसा है और होट बिल्कुल अनु जैसे गाल मेरे बाल मेरे इसकी शकल तो बिल्कुल मेरे पिता जी से मिलती है तुम्हारे पिता जी से शकल तुम्हारी मिलती है इसकी शकल तो मेरे पिता जी जैसी है क्या पकते हो ठीक ही तो कहता हूं तुम्हारे खांदान में आज तक अभी सुन्दर बच्चा पैदा हुआ है जो आप होगा फबरदार जो मेरे बच्चे पर अपना हग जमाया तुम्हारा बच्चा आप लोग फिर जगडने लगे ये बच्चा ना आपका है और ना ही आपक ये बच्चा तो हमारा है हम सका एलब हो समाल के हैं हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है